नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे रासी फल धाम यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला रासी फल के बारे में कि यह दिन तुला रासी वालों के लिए केसा रहेगा किन की चीज़ों से इनको फायदा होगा और की चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ के से रहेगी केरियर के सा रहेगा बिजनेस और वेपार के सा रहेगा और स्वास्त की महत पुन जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुबरंग और सुबांग का क्या है दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बहतर बना सके दोस्तों आपकी वीरासी तूला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिशना करें और इसे अंतर तक जलूर देखें वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ हमें नोटिपिकेशन बैल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तूला रासी वालों के लिए आज का दिन सबसे पहले बात करते हैं किया आज आपके लिए पोजेटिव रहने वाला है दोस्तों प्रपटिय अथवा इन्वेस्मेंट समंधी योजना को क्रियामिंद करने का अनुकुल समय है घर में वास्तु समंधी नीमा का पालन करने से घर में सकारतमक भी आएगी बच्चों के केरियर से समंधी कुछ समचार भी मिल सकता है आज आपका ग्रिस्थिती समान है लेकिन किसी भी परतिस्थित बेक्ती से मुलाकात आपके लिए लाबदाय साबित हो सकती है कुछ बहतरी इंचानकारिया हासिल होगी नजदे की समंधीयों के साथ भी मुलाकात के अफसर बनेंगे और आपसी विचारों का भी आदान परदान होगा दोस्तों भाग की आप एक्छा कर्म पर विश्वास रखें अपनी किसी प्लानिंग को किर्याविंद करने से पहले पुर्न विचार जरूरी है इसे अपनी कामियों में सुधार लाकर उचित परनाम हासिल कर सकते हैं अपनी महनत और लगन के परनाम सिकर ही मिल सकते हैं दिन की सुराथ अनुकुल रहेगी वैस्ता के बावजुद आप अपने रूचित समंधी कारें के लिए भी समय निकाल लेंगे युगां को कोई कम्पिटेशन एकजाम समंधी उचित परनाम भी मिल सकता है दोस्तों किसी परिवारी समस्या को सुलजाने में आपका विशेश योगदान रहेगा लोग आपकी युगता की शाहर ना करेंगे दिन कुछ शमान ही व्यतित होगा लेकिन आप अपनी युगता से मन मुताबित कार में सफलता पाही लेंगे दोस्तों भगवान का हाथ आपके शर्पे है आप कोई भी काम करेंगे तो आवसी आप सफलता पाएंगे और अनिक जनकरियां अनिक चमतकरियां भी हासिल करेंगे गर के वारिष तरस्वा का असिरवाद और स्ने परिवार पर बना रहेगा अधात्मत से जुड़ी किसी विशेस बात को गहराई से जानने में रूची रहेगी और कुछ नहीं जानकरियां भी हासिल होगी किसी महत्यपुन यातरा को भी अस्तगित करने का नेने लेना उचीत रहेगा दोस्तो किसी भी नजदी की मित्र की सलह आपके लिए किसी विशेस काम को पूर्ण करने में सहता करेगी उधार दिया हुआ पैसा भी आपस मिलने की शंभावना है समाज में सेवी कारिके परती अपका विशेस योगदान रहेगा दोस्तो आपका नेगेटिव में किसी भी विप्रीद परस्यतियां में अपना आत्म विश्वास बनाए रखें इससे जल्दी परस्यतियां समान भी हो जाएगी अपने कुरोध और एहम जैसी कम्यों पर सुधार लाएं नहीं तो कुरोध से कोई भी काम शफल नहीं होगा कुरोध से आपको सब काम में घाटा ही लगेगा इसलिए दोस्तों कुरोध पर कंट्रोल रखें तभी आप कोई काम में आगे बढ़ सकते हैं अपने कुरोध और एहम जैसी कम्यों पर सुधार लाएं इनकी वज़े से कोई महतकुन आपसर हाथ से निकल शकते हैं कुरोध और आवेस को कंट्रोल नहीं रखेंगे तो आपको महतकुन आपसर हाथ से निकल शकते हैं दोस्तों व्यर्थ की गत्तिविदियों में ध्यान न देकर अपने कारे में ही वैस्त रहें। इसमें उचीद बजट बना कर चलना जरूरी है। कोई लोन लेने की योजना बनाई है तो उसे समय अभी और अधिक जानकरियां लेने की जरूरत है। दोस्तों पुरानी नकार्तमाँ बातों की बज़े से किसी करिवी के साथ कलग किस्ती बढ़ सकती है। समयदारी से समंसिया को सुल जाने का प्रयाश करें। दोस्तों अपने उप्रवधियां का ज़्यादा दिखावा न करें। किसी खास मित्र के साथ वेचारी मद्भेद की बज़े से दुरियां आएगी, आपकी विरोधी जलन की भावना से नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए साबधान रहें, आपकी वेहम और जिद्धी सभाब की बज़े से किसी के साथ समंद में खटास आ सकती है, कभी आगे नहीं बढ़ने देता है, गुस्ता आदमी का सबसे बड़ा दुश्मन होता है, इसलिए दोस्तों गुस्ते पे कंट्रोल रखेंगे, तो आप हरे कार में सफलता पालेंगे, नकारतमा बातों को अपने उपर हावी ना होने दें, इस वज़े से कोई काम बनते बन आदमें ना उल्जें, इनकी वज़े से आपके परिवार में तना परा सकता है, विद्यार्थी अपने पढ़ाई को लेका लापरवार रहेंगे, दोस्तों आपके वैपसा समिंदे राज की मामलों में किसी अनुवी व्यक्ति से मार देसन लेना जरूरी है, इसमें निर्ध वैपसा में गती आएगी, पर 30-30 लोगों के साथ समन्द खराप न करें, सरकारी करयाले में किसी परकार की राजनिती चल सकती है, दूसरों की मामलों में ध्यान न देकर आपने काम से ही मतलब रखें, वरना बिना बात के ही आप उलज सकते हैं, दोस्तों वैपसाई वैश् इस्टा बत्वा कर्मचारियों से समन्द कुछ दिकते रहेगी, नोकरे में काफी समय बाद आप अपना टार्गेट हासिल करने में शफल होंगे, सरकारी नोकरी में भी कोई महतपुन कारभार मिल सकता है, दोस्तों वैपसाई गती विदियां से समन्दी अभी कोई भी है, आपिस में नकार्तमा परवर्ति की लोगों से दूरी बना कर रखें, और अपने काम पर ही ध्यान दें, अपनी कारभ परनाले में किये गए बदलाब से सकर्तमा परना मिलेंगे, मेडियार ऑनलाइन कारवे में ज़्यादा ध्यान दें, इसे वैपसाई को गती देने में साहता मिलेगी, नोकरी में किसी भी सहयोग के साथ व्यर्ति की भास में ना उलजें, वरना वो किसी कारण से आपको फंसा शकता है, दोस्तों आपके लव लाइफ में, परिवार में सुक सान्ति पूर्न माहुल रहेगा, विप्रित लिंगी मित्र से मुलाकाद मन को करें, दोस्तों पती पत्नी में भावनात्माग और विश्वा सुपूर्नी रिस्ता और गहरा होगा, प्रेम समंद में चाहिर होने से परिवारिग नाराजगे भी सहन करनी पल सकती है, पती पत्नी के भी समान जसर हेगा, प्रेम समंद में भावनात्माग रूप से और अध बना कर रखेगा किसी मित्र से मुलकात भी खुशी देगी दोस्ता आपके स्वास्त के बारे में देखा जाए तो आपका स्वास्त ठीक रहेगा गैस और कब जेसी समस्या से रहत पाने के लिए अपना आहार विहार ठीक रखें महिला एपने स्वास्त का खास ध्यान रखें इन्फेक्शन होने की असंका है इस्टों स्वास्त में गिरावाट महसुस हो सकती है कम जोरी बिखार रह सकता है इस दिए साबधान रहें वरतमन बतारवन से अपना बचाव रखें निमित जाज भी करवाते रहें दोस्तों इस्समें पेटडर्द और भूखना लगने जैसी समस्या का सामना करना पल सकता है हलका आहर लें दोस्तों ज़ादा ठाकान की वज़ए से सीट दर्द और कम जोरी मैसस हो सकती है ध्यान और मेर्डुरिशन आवस करें इससे स्वास्त में सुधार आएगा स्वास्त को लेकर कुछ परेशानिया बनी रहेगी लेकिन चिंता करने जेसी स्थिन ही है थोड़ी सी सावधानी आपको स्वास्त रखेगी चले इसनों बात करें आपके उपाई के बारे में दोस्तों रोज सुवास्ना निर्वर्त रोके सुरी भागवान को जल अरपित करें चल हमेशा सुवा के समय जल से जल देना फाइदे मन होता है सुरी की रोशनी तेज हो या चूबने लगे तब जल देने से कोई फाइदा नहीं होता है जल देते समय तामबे के लोटे में जल भरें। इसमें चावल फूल डाल कर सुरी को अरपित करें। सुरी को जल देते समय आपका मुखे पूर्वी दिशा की और ही होना चाहिए। यह उपाय करने से दोस्तों, आपके घर में पूरे परिवार में सुक सांती प्रदान दोस्ता आप बात के लता है आपका भागशाली रंग और भागशाली आंक क्या है दोस्ता आपका भागशाली रंग हारा है और भागशाली आंक पांच है दोस्ता भगवान सुरीदेव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कॉमेंट बक्स में ओम सुर्याय नमा जडूर लिखें और वीडियो को लाइक सेयर जडूर करें धन्यवाद